मिशकार मैं हूँ धैंशी खवर समझों के तमें आपका स्वाकत है। आईए पढ़ते हैं आज की कुछ तासत वरीन खवरों की और। दुशाती नकब जनों से दूर लाख का माल परामत भेजा जईल। आमला आमला में मुखभीर की सूचना पर थाना प्रभारी संतोष कुमार पंद्रे की टीम नी नागपूर निवासी दयाराम चोहान की रिपोर्ट पर संदेह की आधार पर रोशू और रोशन पिता नागवत ग्रिन सिटी काला पार्थ बैतुल। एवं उसके साथ ही दिपेंद्र हारोडी पिता संतोष हारोडी निवासी हमलापूर बैतुल को ग्राम हसलपूर से गरफतार कर चोरी किये गए उनके कबजे से सूनी चांदी की आभूशन और नगदी सहीत चोरी किया गया दो लाख रुपे का माल बरामत कर आरुपियों को नयाले में पेश किया है जहां से उन्हें जेल भेच दिया क्या दोनों नकाबजन पूर्व में बैतुलव मुलताई में भी नकाबजनी कर चुके है चोरों को पकड़ कर जेल भेजन में सुनी लाथा टी आई मुलताई उपनरक्षक हेमंत पांदे नीरच खरे कमलेश अधिक भी महतो पुर्णा भूमिका रहीं श्रीमान जी थाना आमला में सातीर चोर की गिरापतारी होना सुनिच्चित हुआ है क्या पूरा मामला है तर बताया है विस्तार से जी है दिनाल 6 अगस्त को प्रभाद गस्त के दौरान उनिस्थाना हमला की टीम को दो लड़के जो कि ये पूरो नकब जन है तो इससे पुछताच की गई और घलासिंग गई तो रोशन नागावत के बास ताला थोडने वाली राट और मोटरसाइकल की चावियों का गुच्छा मिला उनकी वहां बोड़की में उबस्तिती संदयास करतीत होने से थाना लागर पुछताच की गए तो उन्होंने आमला थाना चित्र की एक और मुझदाई थाना चित्र की एक दो चोरिया करना घर में ताला तोड़कर उचकर चो और मुझदाई दाफिक कराए रहे है त्रिमान जी सातिर आरोपियों के विरुद पूरों में भी कोई अफराद कराए मैं है यह पुराने नकभजन है इनके खिलाब गंज, कोतवाली और मुझदाई ने पहले से नकभजनी के परकंड पंजीवत हो चुकी है आमला से एक एक है पुर्साद को ही किरिपोट